इसका परोसी कौन है केवल ये तो कितने अलफा है डोजने बच्चों थीन अलफा है ड्रोजने डबल बॉंड वाला कौन है ये दोञों इसको चेक करते हो हेलो बच्चों कैसे हैं आप सब आप सब आप सब अच्छे होंगे बिंदास होंगे एक दम मस्त होंगे और जक्कास होंगे तो आज हम पढ़ने वाले हैं अपने नीट के अगले चैप्टर की कहानी जिसका नाम है हाइपर कंज्यूगेशन के नाम है हाइपर कंज्यूगेशन बच्चों हमने अब तक जीओची के अंदर जो भी टॉप चैप्टर पड़े हैं पहला कौन सा था इंड़क्टिव एफेक्ट एक रेजुनेंस अब तीसरा क्या है बच्चों हाइपर कंज्यूगेशन बहुत ही आसान टॉपिक होता है कुछ नहीं करना इसके अंदर बेसिक से कुश्यन है कार्बो केटायन या फिर अलकीन की स्टैबिलिटी को देखने के लिए हमें हाइपर कंज्यूगेशन की ज़रत बढ़ती है तो हम आप हाइपर कंज्यूगेशन को देखने वाले कैसे होता है सर औ आए थीक है तो को है एक और बाइटल से दूसरे और बाइटल में एलेक्ट्रों की सिफ्टिंग होगी एक और वाइटल से दूसरे और वाइटल में समझ में आया यहां पर जरुत होगी वहां पर इलेक्ट्राउन ट्रांस्फर होगा यह क्या करता है पाई इलेक्ट्राउन की सिफ्टिंग करता है किसके साथ बच्चो सिग्मा बॉंड के साथ किसके साथ सिग्मा बॉंड के साथ इसको कहते हैं हम हाइपो कंजूगेशन क्या कहते हैं बच् इस carbon की चार वैलेंसी कंप्लीट है hydrogen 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 इस carbon की तीनी वैलेंसी है this is sp2 hybridized and this is sp3 hybridized जाहन से सुनना बच्चो यह sp2 है और यह sp3 है अब क्या होगा हमारा molecule sp2 से sp3 में जा करना चाहेगा तो होगा क्या यह जो alpha hydrogen है ना alpha hydrogen यह electron को donate करेंगे कहां donate करेंगे pk vacant orbital में pk vacant orbital में तो यहां ते यह HA क्या करेगा अपना electron देखे जाएगा किसको carbon को और carbon दुवारा से क्या करेगा donate करेगा कहां donate करेगा वच्चो pk vacant cell में समझ में आया तो HA ने अपने electron दिये फिर HB भी दे सकता है और HC भी दे सकता है कहने का मतलब है कि यहां पर तीन hyperconjugative structure बनेंगे बच्चो कितने बनेंगे तीन क्यों बनेंगे क्योंकि यहां पर alpha hydrogen कितने हैं तीन है 1 2 3 समझ में आया तो तीन alpha hydrogen तीन structure कैसे आओ देखते हैं पहला तो यह देख लिए आमने तो HA गया हमारा यदि सपोज करो कि HB जाता हमारा तो कैसा बनता बच्चो य मेरे पास HA तो था ही यह HB हमारा चला गया तो क्या बचा HA और HC और यह क्रिएट कर रहा है अपना devil bond ही है तो यहां से क्या जा रहा है बच्चो HB जा रहा है बाहर as a positive end बनके रमज में आगे आपको कोई दिक्चत है कितना आसान है एक बार आपने HA को बाहर किया एक बार आ देख वार आप HC को बाहर कर दोगे है ना A B और C तीनों मिलके प्रांसफर हो गया कित के पास प्रांसफर किया किसके पास वेकेंट पी और वाइटल के साथ यह जो क्रारबन का और वाइटल है जो की वेकेंट पी और वाइटल है इसमें आपने हैड्रोजन के है ऑनकी अलपा इसटनी हमारे पास हाइपर ओंजुगटिव स्ट्रक्चर तो गया अब देखो हमने यह चीज तो देख लिए बच्चों कि पाई एलेक्ट्रों सिग्मा बॉंड के साथ कॉंजिवेशन कर रहा है दी लोकलाइशन हो रही है उसको हम कहते हैं हाइपर कॉंजिवेशन अब देखो कार्बन हमें अलफा कार्बन को देखना इंपॉर्टेंट है अल इसमें मैं लिखता हूँ CH3 तो मेरे पास फंक्शनल ग्रूप के पास वाला बिलकुली परोसी इसका परोसी कौन है यही तो है एक ही तो बचा इस कार्बन के कितने बॉंड है बच्चों एक दो तीन यदि यह अलफा कार्बन है यदि यह अलफा कार्बन है तो इसके हाइड्रोजन को हम कहेंगे बच्चों अलफा हाइड्रोजन अलफा हाइड्रोजन और अलफा हाइड्रोजन कहारें के मतलब इसमें कितने अलफा हाइड्रोजन है तीन तीन अलफा हाइड्रोजन प्रेजेंट हैं है ना 1,2,3 समझ में आया चलो जैसे मान लोग कि यह हमारा सिंपल सा कॉंजुविशन कैसे हो रहा है देखो वैकेंट और वाइटल से हमारे पास कहा जा रहे हैं इंप्टी और वाइटल में एक कॉंजुविशन ट्रांस्फर हो रही है एक फाइब बन रहा है that means हमारा parallel overlapping हो रही है sideways overlapping हो रही है ठीक है तो ध्यान से देखो हम क्या करने वाले हैं alpha hydrogen को देखने वाले हैं कहां पर alpha hydrogen की value जाधा है और कहां पर कम है ध्यान से देखना मान लोगों कि मेरे पास ऐसा कोई question है CH3 CH2 positive मैं आपसे पूछता हूं बच्चों इसमें कितने alpha hydrogen है और suppose करो एक ऐसा question है कि मैं इसमें पूछ रहा हूं आपसे कि कितने alpha hydrogen है आप क्या बोलोगे कि सर positive चार्ज यानि यहां पर कोई functional group attach रहा होगा वो चला गया तभी तो positive है इसको पास वाले carbon को हम क्या कहेंगे alpha carbon और इसके hydrogen क्या कहेंगे बच्चों alpha hydrogen अरे जूट मत बोलो alpha hydrogen होगा कि नहीं होगा तो यहां पर कितने alpha हैं बच्चों और यहां पर कितने alpha हैं तीन तो यह हो गए और तीन यह हो गए तोटल छे अलपा एच समझ में आया alpha hydrogen गिनना सीग गए ना तीन यहां यहां समझ में आया क्या functional group का बिल्कुल परोसी देखना है हमीं कुट आउट है यहां तक बच्चों चलो तो अब जो होता है ना कि हमें यहां स्चैबिलीटी करनी होती है अलकीन की तो हम क्या देखते हैं नंबर ऑफ अलपा हाइड्रोजन देखते हैं ये फिर अधिर के पास यह कारवं है इसमें हमने क्या कर आ एक नेक्स्ट कार्वन है बच्चो इसमें मैंने क्या करा है दो दो CSD अटाच कर दिया और एक कार्वन में मैंने क्या करा एक ही CSD अब मैं आपको बोल रहा हूं आपकोलिफड दिखेगे कुछ करना हो तो आपको आल पा हाइड्रोचन चेक करना परेगा क्या चेक करना पड़ेगा अल्फा हाइड्रोजन तो यहां पर बताओ बच्चो कितने अल्फा हाइड्रोजन है इस पॉजिटिव चार्ज का परोसी को होना है एक CH3 दूसरा CH3 तीसरा CH3 यहां तो कितने CH3 होगे इसके पास तीन तीन होगे यहां पर बच्चो केवल तीन अल्फा हाइड्रोजन होगे समझ में आया तो सबसे ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन किस में है ए में तो सबसे ज्यादा कितना आसान है बहुत आसान है बढ़ाई से आसान कुछ है नहीं बिलकुल आसान है आपको समझ के चलना पड़ेगा चीजों को जब हम समझते है ना तो हमें वह आसान लगने लगती है इंट्रिस्ट जगाओ कि सर्क बता के क्या गए थे एक तम एक एक कॉंसेप्ट को समझा रहा हूं बिलकुल बेस से बस आपको सुनना है अब देखो मान लो कि उन्होंने अलकीन की स्टेबिटी हमें पूछ दी CH2 डवल बॉंड CH and CH3 और सपोस्पोस करो CH डवल बॉंड CH2 और यहां पर मैंने एक डाल लिया CH3 और यहां मैंने एक डाल लिया है CH3 ठीक है अब आप मेरे को बताओ इस इस ए ए और बी की स्टेबिटी चेक करनी है तो मेरे को ध्यान से एक बाद बताओ ए में कितने अलफा हिड्रोजन है बच्चो ए में आपके पास केवल तीन अलफा हिड्रोजन है केवल तीन अलफा ह पला कौन है ये दोनों इस परोसी कौन है ये तो कितने अलफा इनलफा इसको चेक करते हैं यहां पर डव़ Бरुस फीम consistency को ध्यान से देखो इसके कितने परोसी है? तो हो दो परोसी है एक परोसी के पास तीन अलपा spring और दूसरे परोसी के पास तीन अलपा फ्रोटेल व्हीं प्रॉटके याँ पस याँ प्राइव इनि चैनल में 222 आ बार्व ची किसकी योगी मैं कि這邊 अब समझ में आएगा तो दोस्तो ध्यान से जुमना एक-एक चीज को explain करना important है ठीक है? देखो मालो मुझे इसकी stability पूछी गई है तो compound के अंदर जब हमारे पास bond line formula पूछे गए है यानि कि ऐसे compound जिसमें carbon की सारे atoms को indicate नहीं किया जा सका तो मालो कि यहाँ पर मेरे पास carbon होता और यहाँ पर भी carbon होता और यहाँ पर भी carbon, यहाँ पर भी carbon और यहाँ पर भी carbon bond line पे यह होता है और सब जब़ेगा हम क्या assume करेंगे hydrogen, CH3, CH3, CH and CH3 carbon complete करना था हमें उसी ताब से हमने hydrogen को arrange कर दिया यहां भी हमने क्या करांब पच्छों हाय्ट्रोजन को अरेंच कर रहा है यहां भी हमने यहां आप मेरे को एक बात बात बताओ कि A और B उब ज्यादा stable कौन है ने की हमें क्या देखना पुरेगा double bond का परोसी इसके पास ज्यादा अलफा हाइड्रोजन है डवल बॉंड का निरेश्ट नेवर गॉन है इसका परोसी गॉन है एक यह थी तरी एक यह थी तरी और एक यह थी तरी तरी परोसी है ना यह पर कितने अलफा है तीन तो इसके पास हो गए, थेन इसके पास हो गए, ठीक है? समझ में आया? ठीक है? अब यह गलती मत कर रहा है, जो आप कर रहे हो, यहाँ पर यह डवल बॉंड का परोसी नहीं है यह कंफूजन कभी नहीं आना चाहिए, इसका डवल बॉंड का परोसी किया है यह बिलकुल थेहान से सुनना अल्फा है डुन की बात करेंगे इसके पास हो अल्फा वमारे पास किसके पास है केवल यहाँ पर डवल्बॉंड का पुडुसी को द्यान से देखना। इसके पास बच्चा 1 ही अलपा है, कितने अलपा है, 1 अलपा है, तो एक के पास कितने अलपा है, 6 अलपा, एक के पास कितने अलपा है, 1 अलपा, तो A और B में ज्यादा stable कौन होगा बच्चो, तर A होगा, क्लियर है तब समझ में आ रहा है देखो हमने A और B में stability चेक कर ली इस questions की यहां पर क्या लगेगा CH3 यहां पर यह कार्बन है इसके पास कितने अलफा है समझ में आया और यहां पर यह कार्बन है इसका यहां पर कितने अलफा है बच्चो वन अलफा एक जिगह कितने अलफा है और एक जिगह वन अलफा तो ज्यादा किसकी होगी पाइव अलफा वालेगी ए और बी में ज्यादा स्टेबल कौन है बच्चो एक समझ में आया स्टेबलिटी चेक करने के लिए आपको नमबर ऑफ अलफा हाइड्रोजन देखने परेंगे वो इंपॉर्टेंट है बिना अलफा हाइड्रोजन देखे वे आप स्टेबलिटी नहीं बता सकते हो वो दिक और कीकिट्री में देखनेंगी हम आपको पता दुएंगा किस और में आरेंज़ करते हो तो कहीँ भी थे कタिकेक्र का सथोराइब और उस चेस में पहले के लिए देखने डे फिर फिर। पूरा ओर्डर में आपको पूरा बताऊंगा कैसे होता है जैसे एक क्वेश्चिन देता हूं बच्चो मान लो कि उन्होंने एक हमारे पास अपर ये एक ऐसा question है और एक ऐसा question है आप देखो यदि इसमें अलफा आडशीन काउट करने जाओंगे तो प्रॉब्लेम आजएगी एक के पास जादा आअगए और एक के पास कम रहा हैं ए और पी में यदि आपसे पूछा जाए किस की stability जादा होगी तो आप यते अलफा आ लाइट वाध्यां कि यहां पर आपको नहीं देखना है यहां पर आपको डिए हो रही है कि नहीं हो रही है क्योंकि आपको रेजनेंस भी चेक करनी पढ़ेगी यहां पर थ्यान से चॉजटम से चा जब भी लमvy तो उसको पहले तो रहा है सके स्टेबलेटी भी जादा हो गई ज्यादा हो गई ज्यान से एक बार जरूर रेजनेंस को देख लेना चेक कर लेना किसमें रेजनेंस हो रही है किसमें रेजनेंस नहीं हो रही है यदि इसमें रेजनेंस हो रही है तो यह ज्यादा प्रेवल है समझ में आया कोई दिक्कत है बहुत आसान है अब देखो ज्यान से चुनो hyperconjugation को हमने जानने से पहले ये देख लिया कि stability कैसे चेक कर रहा है आप देखो हमें alkane की हमें alken की हमें darbocatine की हमें pre radical की किसी की भी stability की पूछेगा तो आप alpha hydrogen यानी darbocatine यानी कि आप क्या चेक करोगे किसका hyperconjugation की value जाधा है कि इंपॉर्ट है ठीक है बहुत चोटा जाप्टर था 10-15 मिनिट का लेक्चर है अराम से देखो इसको रिपीट मोड में कुष्चन भी मैंने आपको करा हैं और बहुत चोटा है इसको अच्छे से समझ लो कुष्चन एक दो आप से पूछे गाई इन जेनरल जो कुष्चन आ झाल